नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं रत्नेश पांडे। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मैच का आगाज आज हो चुका है। आपको बता दें कि ये मैच लंदन के केनिंगटन ओवल में खेला जा रहा है और इस मैच के शुरुआत के साथ ही जो लोग हैं वो खिलाड़ियों की चर्चा अब कर रहे हैं। खिलाड़ियों की चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि भारतीय खिलाड़ी जो हैं वो बाजू पर काला पट्टा बांधकर मैदान में उतरे हैं। काला पट्टा क्यों खिलाड़ियों ने बांध रखा है, तो इस पर चर्चाएं अब तेज हो गई है। चलिए विस्तार से बता देते हैं कि आखिरकार भारतीय क्रिकेट टीम के जो खिलाड़ी हैं वो क्यों काला पट्टा बांध रहे हैं। तो आपको याद होगा कि अभी कुछ ही दिन पहले 2 जून को यानी शुक्रवार को, बीते शुक्रवार को बालासोर में एक ट्रेन हादसा हो गया था जिसमें तीन ट्रेन आपस में टकरा गई थी और इस तीन ट्रेन में टकराने के बाद से वहां पर 200 से ज़्यादा या यूं कहे कि लगभग 300 के करीब में 278 लोगों की जान जो है वो इस ट्रेन हादसे में चली गई और 1000 से ज़्यादा लोग अभी घायल हैं, उनका इलाज जो है वो अस्पतालों में चल रहा है। और इसी के बीच में संवेदना प्रकट करने के लिए ये सभी खिलाड़ी काली पट्टी बांध करके मैदान में उतरे हैं। आपको बता दें कि जो हादसा था वो काफ़ी भयंकर हादसा था जिसमें तीन ट्रेन आपस में भिड़ गई और तीन ट्रेन आपस में भिड़ने के बाद से स्थितियां काफ़ी भयावह हो गई थी। हालांकि अब वहां पर स्थितियां धीरे धीरे सामान्य होती हुई नज़र आ रही हैं। वहां पर ट्रेनों के मलबे को जो है वो हटाया जा रहा है। कई लाशें अभी भी दबी हुई हैं तो उनको भी निकालने की कोशिश लगातार चल रही है। और इस बीच भारतीय क्रिकेट टीम के जितने सारे खिलाड़ी हैं वो ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच में जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मैच खेला जा रहा है उसमें वो सभी लोग उतर चुके हैं, काली पट्टी बांधकर संवेदना प्रकट कर रहे हैं। आपको बता दें कि मैच की बात करें तो भारत के कप्तान rohitsharma ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया है। टीम इंडिया लगातार दूसरी बार वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंची है। 2021 में खेले गए पहले संस्करण के फाइनल में न्यूजीलैंड ने भारत को 8 विकेट से हरा दिया था। वहीं ऑस्ट्रेलियाई टीम पहली बार वर्ल्ड टेस्ट, टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेल रही है। तो क्या होगा मैच, आज इंडिया टीम जीत रहा है या फिर नहीं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़िएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए हमारे चैनल The Bihar Top। धन्यवाद।